हाँ गाइस, मैं आपको जल्दी से फटाफट से बतलाता हूँ कि अगर आप इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड भूल चुके हो और आपको पता नहीं है और आपको याद नहीं है तो आप किस तरह से उसको पता कर सकते हो, किस तरह से उसको चेंज कर सकते हो, किस तरह से उसको बदल सकते हो, वो भी बिना ओटीपी की मदद से। तो चलते हैं और सीख लेते हैं। तो सब चलते हैं, हम अपनी इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो आपको सिंपली आपकी प्रोफाइल का लोगो नजर आएगा नीचे की साइड, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो आपको ऊपर तीन लाइन दिख रही होगी, उन तीन लाइन पे आपको क्लिक कर देना है। तो हम तीन लाइन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सबसे फर्स्ट में सेटिंग का ऑप्शन, तो उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ हम अपने आईडी को कर देंगे लॉग आउट। तो हम इसको लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ अब आप बड़े ध्यान से देखना है कि आपको करना है यहाँ पे स्विच अकाउंट, नीचे की तरफ यहाँ दिख रहा है आपको स्विच अकाउंट, यहाँ आपको स्विच अकाउंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद अब आपको नज़र आएगा यहाँ पर forget your login details, get help with log in. तो सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे टाइप करना है या तो आपका यूज़र नेम या फिर ईमेल एड्रेस या फिर फ़ोन नंबर, तीनों में से कुछ भी एक यहाँ पे डायल करना है। तो यूज़र नम यूज़र नेम या ईमेल एड्रेस या फ़ोन नंबर, तो हम यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी टाइप कर देते हैं। तो ईमेल आईडी टाइप करने के बाद आगे क्या करना है आपको बतलाता हूँ। मैं अपनी ईमेल आईडी यहाँ टाइप कर दी। अब आपको करना है सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक। तो नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो दो ऑप्शन आपको दिखाएगा, एक दिखाएगा आपको सेंड एन ईमेल, दूसरा दिखाएगा लॉग इन विथ फेसबुक। तो आपको सिंपली नीचे वाला जो ऑप्शन है लॉग इन विथ फेसबुक, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये न्यू पासपोर्ट क्रिएट करने का ऑप्शन देगा। देख सकते हैं आप न्यू पासपोर्ट। अब आपका न्यू पासपोर्ट आप बड़े आसानी से बिना ओटीपी के यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। चलते हैं हम यहाँ पर अपना पासपोर्ट डाल देते हैं, क्रिएट न्यू पासपोर्ट, और फिर आपको आगे बतलाते हैं आगे आपको करना क्या है। तो मैंने यहाँ पासपोर्ट डाल दिए हैं। अब आपको सिंपली ऊपर राइट साइड के बटन पर क्लिक करना है। ऊपर दिख रहा है आपको राइट साइड, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका पासपोर्ट यहाँ पर चेंज हो जाएगा। अब आपको पासपोर्ट पता चल गया कि आपका पासपोर्ट क्या है। हम यहाँ इसको सेव भी कर लेते हैं। आप कमेंट करके कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा।
Thanks for watching. हाँ गाइज़, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो आप तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसका कोई चार्ज नहीं लगता है, ये पता है आपको। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखना। Bye bye.